अगले महीने होने वाली थी लड़की की सगाई। Siwan में लड़का की हो गई दर्दनाक मौत। दोस्त के सामने हुई खौफनाक मौत। परिवार वालों में मचा कोहराम। घर पर रिश्तेदार आने वाले थे, उन्हीं को लाने के लिए ये युवक रेलवे स्टेशन पर जा रहा था। ये युवक आराम से नहीं जा रहा था, बल्कि ये स्टंट मारते हुए रिश्तेदार को लेने के लिए जा रहा था और रेलवे स्टेशन पर रिश्तेदार के पास पहुंचने से पहले ही दर्दनाक मौत हो गई। वहीं अभी भी एक व्यक्ति जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है। ये एक व्यक्ति अभी भी गंभीर रूप से घायल है। ये घटना इतना जोरदार था कि पूरा सड़क खून से लाल हो गया। ये पूरी घटना सड़क हादसे में हुआ। जिस व्यक्ति की इस हादसे में मौत हुई वो व्यक्ति बाइक पर स्टंट कर रहा था। बाइक पर स्टंट करना इतना महंगा पड़ा कि उस व्यक्ति को अपना जान गंवाना पड़ा। घटना में जिस व्यक्ति की मौत हुई उसकी सगाई नवंबर महीने में होने वाली थी और सगाई से पहले उसकी दर्दनाक मौत हो गई और परिवार वालों का तो रो रो कर बुरा हाल हो गया है। जी हां, दरअसल ये घटना है Siwan जिले में एक बाइक सवार युवक स्टंट करने के दौरान बीच सड़क पर गिर गया, जिसकी वजह से उसकी दर्दनाक मौत हो गई। वहीं इस हादसे में एक बाइक सवार युवक भी गंभीर रूप से घायल हो गया। इसकी स्थिति गंभीर बनी हुई है। पूरी घटना जिले के MH नगर हसनपुरा थाना क्षेत्र के उसरी गांव के चिमनी के पास की है। वहीं हादसे में मृतक की पहचान उसरी निवासी मनोज गिरी का 24 वर्षीय पुत्र अभिषेक गिरी तथा घायल युवक की पहचान गांव के ही 25 वर्षीय चंद्रभूषण कुमार के रूप में हुई है। घटना गुरुवार दोपहर की बताई जा रही है। बताया जाता है कि नवंबर माह में अभिषेक कुमार की सगाई होने वाली थी। दरअसल घटना के संबंध में बताया जाता है कि थाना क्षेत्र के पकड़ी और रजनपुरा मुख्य पथ पर दोनों दोस्त बाइक लेकर अपने घर से किसी को रिसीव करने के लिए निकले थे। इसी दौरान स्टंट दिखाने के चक्कर में बाइक सवार युवक अचानक अनियंत्रित होकर और सड़क पर तेज गति से गिरकर बाइक के साथ कुछ दूरी तक घसीटता चला गया। वहीं उसके साथ पीछे बैठे युवक चंद्रभूषण कुमार भी बाइक से गिरकर गंभीर रूप से घायल हो गया। हादसे के बाद दोनों युवक को उठाकर स्थानीय लोगों ने आनन फानन में हसनपुरा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में इलाज के लिए भर्ती कराया, जहां चिकित्सकों ने अभिषेक गिरी को मृत घोषित कर दिया। घटना के संबंध में स्थानीय लोगों ने बताया कि दोनों युवक काफी देर से बाइक लेकर निकले थे। अचानक कट मारने के दौरान उनकी बैलेंस खराब हो गई और सड़क पर तेज गति से गिर गए। वहीं हादसे के बाद हसनपुरा थाने की पुलिस मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम कराने की प्रक्रिया में जुट गई है।
दिवाली कुछ दिन पहले ही बीत गई और ऐसा बताया जा रहा है कि परिवार वालों में छठ की तैयारी चल रही थी, जिससे अब पूरा खुशी मातम में तब्दील हो गया। बहरहाल इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है हमें comment करके जरूर बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल A1 news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को जरूर फॉलो करें। अगर इस खबर को आप देख रहे हैं तो जरूर इस बात का ध्यान रखें कि जब भी सड़क पर चले तो सुरक्षा का बिल्कुल ध्यान रखें। Bureau report, A1 news Bihar.